क्रिस्टल एक ऐसी पावरफुल चीज जो आपकी जिंदगी में आपको हमेशा अच्छे रिजल्ट देती है। रत्न और क्रिस्टल में बहुत फर्क होता है। रत्न आपको आपकी कुंडली देखकर पहनना चाहिए और क्रिस्टल कोई भी पहन सकता है। क्रिस्टल के कभी कोई नेगेटिव रिजल्ट नहीं होते हैं। हाँ, रत्न हो सकता है कि आपने अगर ऐसे प्लेनेट का पहन लिया जो आपकी कुंडली में आपके लिए मारक है या आपके लिए बाधक है तो आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, लेकिन क्रिस्टल्स को लेकर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आते हैं कि मैम बताइए क्रिस्टल जब पहनना होता है कैसे पहनना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से पहनना चाहिए, क्या हमें अपने मून साइन के हिसाब से पहनना चाहिए, सन साइन के हिसाब से पहनना चाहिए, या फिर हमें हमारी प्रॉब्लम बेस्ड पहनना चाहिए। तो ऐसी बहुत सारी क्वेरीज का आंसर आज इस वीडियो में हो जाएगा। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अंत में क्रिस्टल्स को कैसे चार्ज किया जाता है इसका एक मेथड भी मैं आपको जरूर सिखाऊंगी। नमस्कार, मैं हूं Savita Gupta, vastu expert and master numerologist. Crystal का यूज हम वास्तु में भी करते हैं। क्रिस्टल्स को यूज करके घर की नेगेटिव एनर्जीज को भी दूर किया जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से क्रिस्टल्स को कैसे यूज किया जाता है। देखिए, आप एक पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ है आपकी, पर्टिकुलर डेट को पैदा हुए हैं। जो डेट होती है ना, ये हमारा बर्थ नंबर होता है। इसमें मंथ और ईयर का कोई रोल नहीं होता। जैसे कोई इंसान पांच तारीख को पैदा हुआ है तो उसका बर्थ नंबर हो गया पांच, फिफ्थ पांच। और अगर कोई ट्वेंटी थर्ड को पैदा हुआ है तो टू प्लस थ्री वो भी हो गया पांच नंबर वाला, उसका भी बर्थ नंबर पांच हो गया। तो न्यूमरोलॉजी में ये इंपॉर्टेंट होता है कि हम डबल डिजिट की डेट को भी सिंगल डिजिट तक लेके आए, क्योंकि न्यूमरोलॉजी काम करती है नौ प्लैनेट्स पे, वन टू नाइन, नौ प्लैनेट्स पे काम करती है। तो ये जरूरी है कि आपका बर्थ नंबर वन टू नाइन में ही आ जाए। इसी तरह से एक डेस्टिनी नंबर भी होता है। डेस्टिनी नंबर क्या होता है? आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ, जिसमें आपका बर्थ नंबर भी है, आपका मंथ भी है, आपका ईयर भी है। इन्हें टोटल कर लीजिए और टोटल करके टू डिजिट्स का नंबर आएगा। अब इस टू डिजिट के नंबर को फिर से प्लस करके सिंगल डिजिट पे आ जाइए, यानी कहानी वही है कि आपको वन टू नाइन में आना होगा। एग्जाम्पल देती हूँ और आप सब लोगों से रिक्वेस्ट भी करूंगी जो लोग वीडियो देख रहे हैं अपना बर्थ और डेस्टिनी नंबर निकाल के रखें, क्योंकि इस पूरी वीडियो में मैं आपको क्रिस्टल आपके बर्थ और डेस्टिनी नंबर के हिसाब से देने वाली हूं। जैसे कोई इंसान 25 मार्च 1996 को पैदा हुआ है, 25 मार्च 1996 को, क्योंकि 25 उसकी डेट है तो ये डेट उसका बर्थ नंबर बन जाएगा। 25 का मतलब क्या हुआ? टू प्लस फाइव यानी सेवन। तो ये इंसान सात नंबर से रूल हो रहा है, सात नंबर यानी केतु। और इसके बाद अगर आप इस पूरी डेट ऑफ बर्थ को टोटल कर लें, जिसमें टू प्लस फाइव यानी ट्वेंटी फाइव, फिर मार्च का थ्री और 1996, इन सबको ऐड कर लीजिए, two plus five plus three plus one plus nine plus nine plus six, तो ये आ गया thirty five, thirty five three plus five eight, तो इसका डेस्टिनी नंबर हो गया एक।
अब आप जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं कहना चाहूंगी, अगर आप 35 साल से नीचे वाले हैं तो आपकी लाइफ में बर्थ नंबर काम करेगा, अगर आप 35 साल क्रॉस कर चुके हैं तो आपकी लाइफ में डेस्टिनी नंबर काम करेगा। तो ये दोनों नंबर्स निकाल के रखिए, क्योंकि इन्हीं दोनों नंबर्स के हिसाब से आपको क्रिस्टल को पहनना है। ऐसा नहीं है कि 35 साल के बाद आपका बर्थ नंबर काम करना बंद कर देगा, नहीं, बस एक डोमिनेटिंग हो जाता है, एक जो है ज्यादा काम करने लग जाता है लाइफ में, तो 35 साल के बाद आपका डेस्टिनी नंबर आपकी लाइफ में ज्यादा काम करता हुआ दिखाई देता है। तो चलिए, अब तक आप अगर निकाल चुके हैं बर्थ नंबर और डेस्टिनी नंबर, तो हम आगे बढ़ते हैं। तो जो लोग भी किसी भी मंथ की फर्स्ट 10, 19 एंड 28 को पैदा हुए हैं, ये मैं डेट की बात कर रही हूं, तो आपका बर्थ नंबर है 1। और जो लोग डेस्टिनी नंबर भी निकाल चुके हैं, अगर आपका डेस्टिनी नंबर भी 1 है तो मैं अब आपको सजेस्ट करने वाली हूं आपके लिए कौन से क्रिस्टल बेस्ट है। डेस्टिनी नंबर फिर से बताया, पूरी डेट ऑफ बर्थ को निकालने के बाद मिलता है। तो आप अगर 1, 10, 19, 28 डेट को पैदा हुए हैं तो आप में लीडरशिप क्वालिटीज होंगी, क्योंकि सन आपको रूल कर रहा है। आप इनिशिएटर हैं, करेजियस है, आप बहुत अथॉरिटी पसंद हैं, आपको अप्रिसिएशन भी बहुत पसंद होती है। और अगर आपका डेस्टिनी नंबर भी 1 है तो जो क्रिस्टल आपको सबसे ज्यादा यूज सूट करेंगे वो है रेड कार्लेनियन एंड सिट्रिन। लिख लीजिए, रेड कार्लेनियन एंड सिट्रिन। आप इसे ब्रेसलेट फॉर्म में पहन सकते हैं, जैसा कि देखिए मैंने पहना हुआ है। आप चाहें तो इसे टम्बल फॉर्म में, यानी कि टम्बल या बॉल फॉर्म में, बॉल फॉर्म में आप अपने वर्किंग टेबल पे रख सकते हैं, टम्बल फॉर्म में आप अपने बेडरूम के साइड टेबल पे या अपने पर्स में रख सकते हैं। मेडिटेशन करते हुए आप अपनी मुट्ठी में रख सकते हैं, या आपके लिए फेवरेबल होगा। ठीक है, तो मैंने दे दिया जो लोग 1, 10, 19, 28 को या जिनका डेस्टिनी नंबर 1 है। अब जो लोग किसी भी मंथ की सेकंड को, 11, 20th एंड 29 को पैदा हुए हैं, आप मून से गवर्न हो रहे हैं। मून यानी इमोशनल, सेंसिटिव, आगे बढ़ के दूसरों की मदद करने वाले लोग, बट थोड़े से डरपोक भी होते हैं ऐसे लोग। तो इनके लिए जो सबसे फेवरेबल स्टोन होगा वो होगा मून स्टोन। मून स्टोन इसके साथ साथ मदर ऑफ पर्ल भी यूज कर सकते हैं, एक्वामरीन भी यूज कर सकते हैं। फिर से बता रही हूं, आप क्रिस्टल में भी यूज कर सकते हैं, आप पेन मतलब आ, आप इस तरह से आ, हाथ में भी पहन सकते हैं, टम्बल भी रख सकते हैं, बॉल भी रख सकते हैं। और हाँ, जिसका डेस्टिनी नंबर 2 है और वो 35 इयर्स क्रॉस कर चुके हैं, तो अब आपके लिए ये काम करेगा। ठीक है, अब बात करते हैं जो लोग किसी भी मंथ की थर्ड को, ट्वेल्थ को, ट्वेंटी फर्स्ट और थर्टीएथ को पैदा हुए हैं। आप किससे रूल हो रहे हैं? आप रूल हो रहे हैं जुपिटर से। जुपिटर क्या है? ज्ञान का कारक है। जुपिटर क्या है? एक्सपेंशन भी है, हर एक चीज में एक्सपेंशन। जुपिटर नॉलेजेबल है, जुपिटर सोशल है, हर लोगों की मदद करना, लोगों को गाइड करना, हील करना, ये सब जुपिटर की क्वालिटीज होती हैं। और बहुत बार ट्रस्ट के कारण इन्हें धोखे भी मिलते हैं जुपिटर वालों को। तो अगर आपका बर्थ नंबर थ्री है और आप पैंतीस साल से नीचे हैं, और या फिर आपका डेस्टिनी नंबर थ्री है और आप पैंतीस साल से ऊपर हैं, तो जो क्रिस्टल आपको सबसे ज्यादा यूज करेंगे, सूट करेंगे, वो है एमेथीस्ट, सिट्रिन। ये दोनों क्रिस्टल आपके लिए बहुत बढ़िया काम करेंगे। ठीक है, होप कर रही हूं आप सब लोग लिख रहे हैं। हो सकता है आप इस पर्टिकुलर डेट के ना हो, लेकिन आपकी फैमिली का कोई हो, तो आप एक लिस्ट बना लीजिए और लिखते रहिए ताकि आप मदद कर पाए। अब बात करते हैं जो लोग किसी भी मंथ की फोर, फोर्थ को, थर्टींथ को, ट्वेंटी सेकेंड एंड थर्टी फर्स्ट को पैदा हुए हैं। आप किससे रिलेट कर रहे हैं? आप हैं राहु वाले। राहु यानी out of the box thinking, Rahu यानी बहुत प्रैक्टिकल, स्ट्रेट फॉरवर्ड, राहु यानी ऑर्गेनाइज सिस्टमेटिक वे से काम करने वाले, ऑर्गेनाइज और सिस्टमेटिक वे से काम करने वाले और बहुत स्किल्ड, किसी ना किसी काम में बहुत स्किल्ड। तो राहु अगर आपका बर्थ नंबर है या फिर आप पैंतीस साल क्रॉस कर चुके हैं और आपका डेस्टिनी नंबर है, तो जो क्रिस्टल आपको सबसे ज्यादा सूट करेंगे वो है ब्लैक टर्मलाइन। देखिए मैंने भी पहना हुआ है, और इसके साथ साथ टाइगर आई। ये डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से बता रही हूँ, कभी कभी आप क्रिस्टल प्रॉब्लम बेस्ड भी पहन सकते हैं, तो टाइगर आई भी आप पहन सकते हैं, आपको बहुत हेल्प करेगा। देखिए वैसे टाइगर आई जो है ना आपको बहुत कॉन्फिडेंस देता है, और कॉन्फिडेंस आपके अंदर कूट कूट के वैसे भी भरा हुआ है, तो आपको सूट करेगा ये। अब बात करते हैं जो लोग किसी भी मंथ की फिफ्थ, फोर्टीन्थ एंड ट्वेंटी थर्ड को पैदा हुए हैं। अब आप कौन है? मरकरी वाले। मरकरी फास्टेस्ट प्लैनेट है, यानी इनका दिमाग बहुत तेज चलता रहता है, बस इनके अंदर सोच चलती रहती है, चलती रहती है। हाईली बैलेंस्ड लोग होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, प्रोग्रेसिव होते हैं, समय के साथ अपने आप को अपग्रेड करना इन्हें अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी इनका दिमाग चौबीस घंटे चलता रहता है। तो इन्हें जो क्रिस्टल सूट करेगा, अगर आपका बर्थ नंबर पांच है या आपका डेस्टिनी नंबर पांच है, हाँ एज का जरूर ध्यान दीजिएगा, पैंतीस साल के बाद अगर आपका डेस्टिनी नंबर पांच है तो आप इन क्रिस्टल को सूट कर, आ, यूज कर सकते हैं। ये क्रिस्टल्स हैं सिट्रिन या ग्रीन एवेचुरियन, आपके लिए बहुत, देखिए ग्रीन एवेचुरियन लक इनहेंसर है, आपकी लक को इनहेंस करता है, और सिट्रिन तो आपको पता ही है पैसे से रिलेटेड है, तो आपकी लाइफ में बहुत ग्रोथ आएगी, बहुत अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी आएगी। अब नेक्स्ट, अगर आप किसी भी मंथ की सिक्स को, फिफ्टींथ को, ट्वेंटी फोर्थ को पैदा हुए हैं तो आपका रूलिंग प्लेनेट है वीनस। वीनस यानी शुक्र। लग्जरी पसंद लोग हैं आप, प्रेजेंटेबल है, साफ सुथरा रहना आपको पसंद है, बहुत लविंग है, बहुत केयरिंग है, रिस्पॉन्सिबल है अपनी फैमिली के लिए, लेकिन एक ही दिक्कत है, आप अकेले नहीं रह सकते हैं। सेल्फ लव की आपके अंदर कमी होती है। बस इसको पूरा करने के लिए आप जो क्रिस्टल यूज कर सकते हैं वो है मूनस्टोन और रोज क्वार्ट्ज। रोज क्वार्ट्ज बहुत ही बढ़िया काम करता है रिलेशनशिप के लिए भी, तो रोज क्वार्ट्ज पहनिए और इसकी एनर्जीज को अपनी लाइफ में यूज कीजिए। अगर आपका बर्थ नंबर है सिक्स और आप हैं पैंतीस साल से नीचे, और अगर आपका डेस्टिनी नंबर है सिक्स और आप पैंतीस साल से ऊपर हैं, तो ये दोनों आप पहन सकते हैं। आप इसे चाहें तो टम्बल फॉर्म में अपने पर्स में रख लीजिए। देखिए, बहुत सारे लोगों को इस तरह क्रिस्टल पहनना पसंद नहीं होता है, तो हमें तो पसंद है, मैं तो पहनती हूँ। और अगर आपको नहीं है तो आप अपने वर्किंग टेबल पे रोज क्वार्ट्ज की बॉल भी रख सकते हैं, वो भी आपको अच्छा रिजल्ट देगी। अब जो लोग किसी भी मंथ की सेवेंथ को, सिक्सटीन्थ एंड ट्वेंटी फिफ्थ को पैदा हुए हैं, तो आप किससे रेजोनेट करते हैं? आप केतु से रेजोनेट करते हैं। केतु जो कि स्पिरिचुअल है, केतु जो कि इनर इंजीनियरिंग है, केतु जो किसी भी चीज की गहराई में जाकर रिसर्च करना है। तो आप अगर आपका बर्थ नंबर सात है या आपका डेस्टिनी नंबर सात है, तो जो आपको यूज करने चाहिए क्रिस्टल, क्लियर क्वार्ट्ज पहली बात, दूसरा कैट्स आई। देखिए, क्लियर क्वार्ट्ज एक ऐसा ब्रश, मैंने क्लियर क्वार्ट्ज पे एक पूरी वीडियो बनाई थी, वो क्रिस्टल हर एक के पास होना चाहिए। क्लैरिटी ऑफ माइंड लाइफ में फोकस देने का काम करता है। तो नंबर सात वाले क्लियर क्रिस्टल और इसके साथ साथ आप पहन सकते हैं कैट्स आई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, जो लोग किसी भी मंथ की एट, सेवनटीन एंड ट्वेंटी सिक्स को पैदा हुए हैं डेट वाइज, यानी आपका बर्थ नंबर है एट या फिर आपका डेस्टिनी नंबर है एट। हाँ, डेस्टिनी नंबर के लिए आप भूलिएगा मत, वो पैंतीस साल के बाद ज्यादा एक्टिवेट होता है। तो पैंतीस साल क्रॉस कर चुके हैं तो आप इन क्रिस्टल्स को यूज कर सकते हैं। ये है लैपिस लजोली और इसके साथ साथ है पायराइट। लैपिस लजोली को नीलम का सब्स्टिट्यूट बोला जाता है, आपके लिए फेवरेबल है। नीलम अगर आपने कुंडली देखकर नहीं पहना तो आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, लेकिन लैपिस लजोली अच्छा काम करता है आपकी लाइफ में। कोई भी क्रिस्टल एंटी नहीं होता, कोई भी क्रिस्टल नेगेटिव नहीं होता। क्रिस्टल्स की खूबसूरती ही यही है कि वो कभी भी गलत रिजल्ट नहीं देते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नंबर नौ वालों के लिए। अगर आप किसी भी मंथ की नाइन को, एटीन को, ट्वेंटी सेवन को पैदा हुए हैं तो आप किससे रिलेट कर रहे हैं? मंगल। मंगल जो कि पैशन है, मंगल जो कि एग्रेशन है, मंगल जो कि अपना आगे बढ़ के दूसरों की मदद करने वाले हैं। मंगल इम्पल्सिव भी है। तो ऐसे लोगों को जो क्रिस्टल देना चाहिए जिनका बर्थ नंबर नाइन है या जिनका डेस्टिनी नंबर नाइन है, वो है एमेथीस्ट। आपको एमेथीस्ट बहुत हेल्प करेगा और इसके साथ साथ आप सिट्रिन भी ले सकते हैं। एमेथीस्ट, टर्कॉइज या सिट्रिन, आपको तीन बता रही हूं, आप कोई भी यूज कर लीजिए। अब एक लेना है, दो लेना नहीं, आपकी पॉकेट अलाउ करती है उस हिसाब से ले लीजिए। एक भी आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहेगा, ठीक है। अब किस फॉर्म में लेना है? ब्रेसलेट फॉर्म में लीजिए, टम्बल फॉर्म में लीजिए, आप चाहें तो बॉल फॉर्म में लीजिए, कैसे भी लीजिए, इन्हें अपनी लाइफ का पार्ट जरूर बनाइए। अब जैसे कि मैंने वादा किया था कि मैं क्रिस्टल को चार्ज करने का तरीका जरूर बताऊंगी। जब तक आप क्रिस्टल को बताते नहीं हैं आप इनसे चाहते क्या है, जैसे ही आप क्रिस्टल अपनी लाइफ में यूज करें, उन्हें पानी से धोकर साफ सुथरा कर कर आप अपने हाथ में पकड़कर इंटेंशन दीजिए कि आप उनसे जाते, चाहते क्या हैं, और उसके बाद उन्हें पहन, पहनिए। और जब हर पूर्णिमा को एक कांच की कटोरी लीजिए, अपने क्रिस्टल को उसमें डालकर मून की लाइट में छोड़ दीजिए, तीन चार घंटे के लिए छोड़ दीजिए। जैसे सात बजे चंद्रमा आ जाता है तो सात से ग्यारह बजे तक आप उसे मून लाइट में चार्ज कर सकते हैं। ये आपको मंथली करना चाहिए, उसकी एनर्जी मेंटेन्ड रहती है। तो मैंने आपको तरीका भी बताया, और अगर आप बहुत सारे तरीके सीखना चाहते हैं तो आप कमेंट में लिखिएगा कि मैम वीडियो बनाइए क्रिस्टल चार्ज करने के तरीकों के लिए, तो मैं आपको जरूर बताऊंगी। और अभी आप कमेंट में लिख सकते हैं आप किस नंबर से रूल हो रहे हैं और आप कौन सा क्रिस्टल पहनने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद और thank you everyone, thank you so much.